हेलो दोस्तों, Power Plant Guide में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग देखेंगे कि जो O2 analyser होता है वो इस boiler के Economiser और APH के बीच में ही क्यों लगा होता है। अगर ये Economiser के पहले और APH के बाद लगाया जाए तो क्या-क्या प्रॉब्लम होगी, इन सभी बातों का डिस्कस इस Video में हम लोग डिटेल में करेंगे। तो चलिए इस Video को स्टार्ट करते हैं। तो O2 analyser, पहले हम लोग ये जानते हैं कि O2 analyser का जो काम होता है वो क्या होता है। तो हम लोग जानते हैं कि boiler में जब हम लोग किसी फ्यूल को कंबशन कराते हैं तो उसके लिए हम लोग थ्योरेटिकल एयर ना देकर कुछ एक्सेस एयर देते हैं, ताकि हम ये इंश्योर हो पाए कि हमारा जो कंबशन हो रहा है वो कंप्लीट तरीके से हो रहा है। इसी कंप्लीट कंबशन के बाद जो हमारा एक्सेस एयर बचता है उसको डिटेक्ट करने के लिए एक O2 analyser लगा होता है, जिससे हम लोग ये जान पाते हैं कि हमारे boiler में कंबशन के बाद कितना एक्सेस एयर है। अब सवाल ये बनती है कि जो ये O2 analyser लगा होता है वो Economiser और APH के बीच में ही क्यों लगा होता है, तो इसको हम लोग देखते हैं। तो देखिए, O2 analyser वहीं पर लगाया जाता है जहां पर फ्यूल का कंबशन पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाता है और इसके आगे कोई भी कंबशन होने की संभावना नहीं होती है, ताकि हमें जो O2 analyser में जो Oxygen बताए वो एक्यूरेट बताए, एग्जैक्ट बताए। तो हम लोग इसे समझते हैं कि कंप्लीट कंबशन का मतलब क्या होता है। तो देखिए, जब फर्नेस में हम लोग किसी फ्यूल को कंबशन कराते हैं तो उस समय उसका जो टेम्परेचर होता है वो 800 से 900 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। ये आपके boiler के कैपेसिटी और टाइप्स ऑफ फ्यूल पे डिपेंड करेगा। मैंने जस्ट एक एवरेज वैल्यू ले लिया है जिससे आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो सके। तो फर्नेस टेम्परेचर हो गया 800 से 900 डिग्री सेंटीग्रेड। जब ये अपना हीट को इवापोरेटर, सुपर हीटर को देते हुए Economiser पे आएगा, उस समय इस फ्लू गैस का टेम्परेचर लगभग 400 से 450 डिग्री सेंटीग्रेड हो जाता है। और यही जब फ्लू गैस APH inlet के पास पहुंचता है तो उस समय उसका जो टेम्परेचर होता है वो 230 से 240 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास लगभग होता है। तो देखिए, APH inlet में जैसे ही फ्लू गैस इन करता है तो उस समय उसका टेम्परेचर जो है वो 240 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास हो जाता है और उसी जोन में हम लोग O2 analyser को लगाते हैं। इसे समझने के लिए हम लोग को ये जानना होगा कि जो हमारा जो फ्यूल है उसमें जो कंबस्टिबल एलिमेंट होता है उसका इग्निशन पॉइंट क्या होता है, ताकि हमें ये पता चल सके कि उसका कंप्लीट कंबशन कहाँ तक पॉसिबल है। तो हम लोग देखते हैं कि किसी भी फ्यूल में जो कंबस्टिबल एलिमेंट होता है वो फिक्स कार्बन होता है, हाइड्रोजन होता है और सल्फर होता है। फिक्स कार्बन का इग्निशन पॉइंट जो होता है वो 400 से 450 डिग्री सेंटीग्रेड होता है, हाइड्रोजन का 500 से 550 डिग्री सेंटीग्रेड होता है और सल्फर का 250 से 280 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। इग्निशन पॉइंट कहने का मतलब ये है कि एक ऐसा मिनिमम टेम्परेचर जहां पर जो फ्यूल है वो Oxygen के साथ रिएक्ट करके जलने लगे। तो यहाँ देखिए, जैसे ही फ्लू गैस जब APH इनलेट के पास आता है तो वहाँ पर इसका टेम्परेचर जो है 240 डिग्री सेंटीग्रेड हो जाता है। इसका मतलब ये है कि इससे पहले जितने भी कंबस्टिबल एलिमेंट है वो जल चुके होंगे। अगर वो किसी कारणवश से स्किप कर जाएं तो वो इस टेम्परेचर के बाद भी नहीं जलेंगे, क्योंकि उनका इग्निशन पॉइंट जो है वो 240 के ऊपर ही होता है। मतलब ये हुआ कि इस जोन पर जो हमें Oxygen बताएगा वो एक्यूरेट होगा और एग्जैक्ट होगा, क्योंकि इसके बाद किसी भी कंबस्टिबल एलिमेंट का कंबशन होने की संभावना नहीं होती है। अब देखते हैं कि अगर ये O2 analyser हम लोग Economiser से पहले लगा दें तो क्या होगा। मान लीजिए मैंने O2 analyser यहाँ पे लगा दिया, ठीक है, तो अगर हम यहाँ लगाएंगे तो देखिए इस जोन का जो टेम्परेचर है वो 400 से 450 या 500 रहता है। तो उस जगह पे क्या होगा कि जो ये फिक्स कार्बन है वो जलेगा, ओके, जो सल्फर है वो भी वहाँ पे जलेगा, जिससे क्या होगा कि जो यहाँ पे O2 analyser जो शो करेगा वो उससे कम यहाँ पे शो करेगा, क्योंकि यहाँ पे जो है कंबशन अभी पूरे तरीके से नहीं हुआ है, कंबशन अभी चल रहा है। मतलब यहाँ पे जो हमें O2 analyser में Oxygen परसेंटेज शो करेगा वो एक्यूरेट नहीं होगा, एग्जैक्ट नहीं होगा। इसका दूसरा रीजन समझते हैं। अगर हम O2 analyser Economiser से पहले लगाएंगे तो जैसे ही हम लोग फ्यूल का फीडिंग करेंगे फर्नेस में तो क्या होगा, ये तुरंत Oxygen को सेंस करेगा और हमें Oxygen लो बताएगा, जिसको देखकर boiler engineer जो ऑपरेशन कर रहे हैं वो फ्यूल को काटना स्टार्ट करेंगे और जैसे ही फ्यूल को काटेंगे तो वो तुरंत सेंस करेगा और Oxygen को बढ़ाएगा। तो इससे क्या होगा, एक डिस्टर्बेंस होगा, लोड का फ्लक्चुएशन होगा, जिससे ऑपरेशन करने में दिक्कत हो सकती है। तो ऑपरेशन स्मूथ हो और कंप्लीट कंबशन के बाद हमें एक स्टेबल O2 percentage मिले, उसके लिए हम लोग O2 analyser जो है वो APH से पहले और Economiser के बाद लगाते हैं। अब नेक्स्ट सवाल ये बनता है कि अगर ये O2 analyser हम लोग APH के बाद लगा देंगे तो क्या सही होगा या नहीं होगा। तो देखिए, इस O2 analyser को हम लोग APH के बाद लगा सकते हैं, बट इसके लिए एक शर्त है कि जो APH में आपका ट्यूब है जिसमें एयर जा रहा है उसमें कोई भी लीकेज नहीं होना चाहिए। अगर उसमें कोई लीकेज नहीं है तो जो परसेंटेज, मान लीजिए अगर यहाँ पे आपका 4 परसेंटेज Oxygen बता रहा है, तो अगर आपने O2 analyser यहाँ पे लगा दिया तो यहाँ पर भी आपका 4 परसेंटेज ही बताएगा। बट अगर किसी कारणवश इस APH tube में लीकेज हो जाए तो एयर क्या होगा, वो फ्लू गैस में मिक्स होगा और यहाँ पे जो हमें Oxygen बताएगा वो एक्यूरेट ना बताकर ज़्यादा बताएगा। मान लीजिए अगर यहाँ पे 4 परसेंटेज दिखा रहा तो यहाँ पे हो सकता है 6 परसेंट दिखाए। अब जो भी boiler engineer ऑपरेशन करते हैं वो इसी Oxygen को देखकर ही कोल को फीडिंग करते हैं। अगर वो देखेंगे कि यहाँ पे Oxygen जो है सिक्स परसेंटेज है तो उस समय क्या होगा कि वो कोयला का फीडिंग या फ्यूल का फीडिंग ज़्यादा करेंगे, जिससे क्या होगा कि होगा कि फर्नेस में जो बेड है वो ओवर हीट होंगे, फर्नेस टेम्परेचर बढ़ेगा और ओवर हीट होने की वजह से हाई टेम्परेचर क्लिंकर बनने की संभावना भी हो सकती है। तो ये हमें प्रॉब्लम फेस ना करना पड़े, इसलिए हम लोग O2 analyser के लिए एक ऐसा जोन सेलेक्ट करते हैं जहां पर कंप्लीट कंबशन के बाद हमें जो O2 percentage है वो एग्जैक्ट और एक्यूरेट बताए। I think कि आपका क्लियर हो गया होगा कि हमारे boiler में जो O2 analyser लगा होता है वो Economiser और APH के बीच में ही क्यों लगाया जाता है। अगर ये Video आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और Video को लाइक कर दें ताकि हमें भी मोटिवेट मिले और हम आपके लिए इससे भी बेहतरीन तरीके से Video को बना पाएँ। तो मिलेंगे नेक्स्ट Video में कुछ नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।